SSC selection post phase 12 26 June 2024 की All shift का पेपर हो चुका है। उसके जितने भी क्वेश्चन हैं सारे के सारे देख लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, CPDW का फुल फॉर्म बताओ। तो ये होता है सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट। अगला है मेघालय के मुख्यमंत्री का नाम बताओ। तो कोनराड संगमा। अगला है the white tiger किताब जो है वो किसकी है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा अरविंद अडिगा। अगला है मायोको त्यौहार जो है वो किस राज्य में मनाया जाता है या किस राज्य का है? तो वो हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की अगर राजधानी पूछी जाती तो वो हो जाएगी ईटानगर। अगला है चेराओ नृत्य किस राज्य का है? चेराओ नृत्य जो है वो हो जाएगा मिजोरम राज्य का हो जाएगा। मिजोरम की राजधानी क्या है? आइजोल। क्या है? आइजोल। अगला है सत्रिया नृत्य किस राज्य का है? असम का। कहाँ का है? असम। असम का एक नृत्य आता है जो कि कल आ सकता है, दिल्ली पुलिस सीपीओ जो है वो है बिहू। अगला है अकबर ने किसे खान ए खाना की उपाधि दी थी? तो मिर्जा अब्दुल रहीम खान को दी थी। नेक्स्ट है रैयतवाड़ी व्यवस्था सबसे पहले कहाँ शुरू की गई? तो ये शुरू की, की गई मद्रास में शुरू की गई, मद्रास। अगला है संविधान का जनक कौन है? संविधान का जनक है doctor B R Ambedkar. Next है क्राई द पिकॉक पुस्तक के जो लेखक हैं उनका नाम बताना है, तो उनका नाम हो जाएगा अनीता देसाई। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या बनेगा? अनीता देसाई। अगला है मनरेगा कितने दिनों की रोजगार गारंटी देता है? तो टोटल 100 दिनों की रोजगार गारंटी देता है। अगला हरिप्रसाद चौरसिया कौन से वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो ये संबंधित है बांसुरी वाद्य यंत्र से, बांसुरी। अगला है घाघरा का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? तो घाघरा का युद्ध हुआ था 1529 में, सुल्तान महमूद लोदी और बाबर के बीच में लड़ा गया था। अगला लाल शर्ट का संस्थापक कौन था? तो खान अब्दुल गफ्फार खान था।
अगला है विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है कोलकाता। इसके वास्तुकार कौन थे? तो विलियम इमर्सन इसके वास्तुकार थे। अगला है प्राचीन भारत में कितने महाजनपद थे? तो प्राचीन भारत में टोटल 22 महाजनपद थे। अगला है दक्षिण एशियाई खेल 2016 में कितने देशों ने भाग लिया? तो ये हो जाएगा 16 देशों ने भाग लिया था। अगला है total recall my unbelievably truth life true life story किसकी आत्मकथा है? तो आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर। अगला है प्रथम बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई थी? तो अजातशत्रु के शासनकाल में। कहाँ पर हुई थी? राजगृह में हुई थी। अगला है राजतरंगिणी के लेखक का नाम बताओ। तो राजतरंगिणी के लेखक का नाम क्या है? तो वो हो जाएगा कल्हण। क्या हो जाएगा? कल्हण। अगला है चौरी चौरा कांड कब और कहाँ हुआ था? चौरी चौरा कांड हुआ था 4 फरवरी 1922 में गोरखपुर में हुआ था, यूपी के उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में हुआ था। अगला अनुच्छेद 371 एच का संबंध बताओ। तो इसमें क्या है? अरुणाचल प्रदेश राज्य की विशिष्ट आवश्यकताओं और आकांक्षाओं को मान्यता देता है। अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनसंख्या किस राज्य की है? तो वो हो जाएगा सिक्किम। और अगर साक्षरता दर पूछी जाती है भारत की कितनी? चौहत्तर पॉइंट जीरो परसेंट। अगला, जब शिमला समझौता हुआ था तब वायसराय भारत का कौन था? तो लॉर्ड वेवेल। अगला है थे, थेटाकुड़ी हरिहर विनायक राम कौन से वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो ये हो जाएंगे ताल वादक, ताल वादक। अगला ओलंपिक खेल 2024 की मेजबानी कौन से देश करेगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रांस। अनुच्छेद सत्तावन का संबंध बताओ। अनुच्छेद सत्तावन में क्या है? राष्ट्रपति के पद पर रह चुका कोई व्यक्ति संविधान के अन्य प्रावधानों के तहत अगले पाँच सालों तक राष्ट्रपति पद के लिए फिर से चुनाव लड़ सकता है। अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार भारतीय ग्रामीण आबादी कितने प्रतिशत है? तो उनसठ पॉइंट तैंतालीस परसेंट। अगला उस्ताद बिस्मिल्लाह खान कौन से वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो शहनाई वादक।
अगला है पूना पैक्ट में किसने हस्ताक्षर किए? पूना पैक्ट पर महात्मा गांधी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने हस्ताक्षर किए। अगला राइबोसोम किसका संश्लेषण करता है? राइबोसोम जो है वो प्रोटीनों का संश्लेषण करता है, प्रोटीनों का। अगला है द अनडिस्प्यूटेड ट्रुथ किसकी आत्मकथा है? तो ये हो जाएगा माइक टायसन की आत्मकथा है, माइक टायसन। अगला है राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्ष कौन थी? तो सुश्री जयंती पटनायक। अगला है भारत में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री कौन रहा? तो पवन कुमार चामलिंग, जो कि कहाँ के हैं? सिक्किम। अगला अनुच्छेद चौरासी का संबंध बताओ। संसद की सदस्यता के लिए योग्यता निर्धारित करता है अनुच्छेद चौरासी, आर्टिकल 84। अगला है फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया था? तो फाह्यान जो है वो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था, चंद्रगुप्त द्वितीय। अगला है संविधान की प्रस्तावना को कितनी बार संशोधित किया गया है? तो एक बार संशोधित किया गया है संविधान की प्रस्तावना को, प्रियम्बल को एक बार संशोधित किया गया है। अगला है भरहुत किस धर्म से संबंधित है? तो भरहुत जो है वो बौद्ध धर्म से संबंधित हो जाएगा। एक और क्वेश्चन है, अनुच्छेद उनतालीस का संबंध बताओ। अनुच्छेद उनतालीस में क्या है? भौतिक संसाधनों के स्वामित्व और नियंत्रण को इस प्रकार व्यवस्थित किया जाना चाहिए कि इससे सामान्य लाभ हो। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अगर आपको गाइस और भी क्वेश्चन पता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप बता सकते हैं। ओके, तो थैंक यू, धन्यवाद।